प्यारे दोस्तों नमस्कार, मैं संदीप एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपका करियर प्लैनेट की ऑनलाइन क्लासेस में। दोस्तों आज हम डिस्कस करने वाले हैं RSCIT exam की आंसर की को। आज एग्जाम हुआ है 23 July 2023 और प्रश्न पत्र में जो पहला क्वेश्चन आया है वो कुछ इस तरह से है कि यदि आप एमएस वर्ड में हाइपरलिंक इंसर्ट करते हैं तो उसे किस प्रकार से खोलेंगे। तो इसका सी विकल्प सही होगा, कंट्रोल कुंजी दबाएं और फिर हाइपरलिंक पर क्लिक करें। कंट्रोल के साथ क्लिक करने से हाइपरलिंक ओपन होता है। दूसरा क्वेश्चन है कि एक्सेस समय के संदर्भ में निम्नलिखित विभिन्न प्रकार के कंप्यूटर घटकों के किराए के सबसे तेज से सबसे धीमे तक के क्रम को पहचानिए। यानी जो कंपोनेंट दे रखे हैं रैम, ऑप्टिकल ड्राइव और हार्ड ड्राइव, इनमें से सबसे फास्ट कौन सी काम करती है और सबसे स्लोएस्ट कौन सी होगी। तो सबसे पहला होगा ऑप्टिकल ड्राइव, दूसरा होगा रैम, तीसरा होगा हार्ड ड्राइव। तो इसके क्रम में पहला ऑप्टिकल ड्राइव, दूसरा रैम और तीसरा हार्ड ड्राइव। तो इस तरह से हमें नीचे ऑप्शन दिए गए हैं, उनमें से ऑप्शन सेलेक्ट करना है। फर्स्ट होगा सेकंड वाला, तो बी विकल्प इसका सही विकल्प होगा, आप बी को मार्क कर सकते हैं। इस तरह से थर्ड क्वेश्चन आ रहा है कि निम्नलिखित में से किस एक्सटेंशन का उपयोग कंप्यूटर में छवियों को स्टोर करने के लिए किया जाता है, मीन्स इमेजेस का क्या एक्सटेंशन होता है। तो डॉट जेपीईजी इमेजेस के लिए एक्सटेंशन यूज किया जाएगा। आईआरसीटीसी सेवाएं किस फोन नंबर पर उपलब्ध हैं, यानी रेलवे रिजर्वेशन के लिए आप किस फोन नंबर का यूज करेंगे, तो उसका सही विकल्प होगा सी वन थर्टी नाइन। इसी तरह से अगला क्वेश्चन है कि नीचे दी गई तालिका से एमएस वर्ड 2010 के संबंध में सही मिलान विकल्प का चयन कीजिए। यानी कंट्रोल वी किसके लिए होता है, तो कंट्रोल वी है पेस्ट के लिए, तो इसका सही विकल्प है क्यू। Then control Y किसके लिए होता है, रीडू के लिए, तो इसका सही विकल्प होगा पी। और कंट्रोल जेड किसके लिए होता है, अंडू के लिए, तो इसका सही विकल्प होगा आर। तो पहला है क्यू, देन सेकंड है पी और थर्ड है आर. इसका बी विकल्प सही होगा। अगला क्वेश्चन आ रहा है प्रश्न पत्र में एमएस एक्सेल 2010 में रिबन को छोटा करने के लिए निम्नलिखित में से किस विधि का उपयोग किया जाता है। दोस्तों जो हमें ऊपर टेब दिखाई देती हैं, home tab, review tab, view tab, उन टेब्स में नीचे की तरफ बहुत सारे कंट्रोल बटन्स होते हैं जिन्हें रिबन कहा जाता है। तो उस रिबन को अगर आपको हाइड करना है तो उसके लिए उस रिबन पर डबल क्लिक करना पड़ता है, तो उसके लिए सी विकल्प इसका सही विकल्प होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कीबोर्ड के सबसे ऊपर F1, F2, F3 आदि कुंजियों को क्या कहा जाता है। तो इन सभी कुंजियों को हम फंक्शन की के नाम से जानते हैं, फंक्शन कुंजियां। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से यूएसबी पेन ड्राइव के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है।
तो यहाँ पर जो कथन गलत होगा वो होगा कि यह एक अस्थिर उपकरण है। It means it is a volatile device. Next question, computer speaker और हेडफोन किस प्रकार के उपकरण है? तो कंप्यूटर स्पीकर और हेडफोन आउटपुट डिवाइस का पार्ट है, इसलिए इसका ए विकल्प सही होगा। राजस्थान में राजधरा एक ई गवर्नेंस पहल के संदर्भ में सही विकल्प चुनिए। तो इसका सही विकल्प होगा सी, राजस्थान जीआईएसएस और डीएसएस। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक प्रभावी प्रस्तुतिकरण बनाने के लिए आवश्यक सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। यानी एक प्रेजेंटेशन अगर आपको बनाना है तो उसमें सही विकल्प कौन सा होगा? तो यहाँ पर डी इसका सही विकल्प है। ये सभी जो उपरोक्त ऑप्शन दिए गए हैं ये सभी सही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नीचे दी गई तालिका से सही मिलान विकल्प का चयन कीजिए। तो इनपुट डिवाइस कौन कौन सी हैं? इनपुट में हम ट्रैक बॉल, माइक्रोफोन और कीबोर्ड यूज करते हैं। आउटपुट डिवाइस के लिए हम मॉनिटर, प्रिंटर, हेडफोन यूज करेंगे और भंडारण यानी स्टोरेज डिवाइस के लिए हम हार्ड ड्राइव वगैरह का यूज करते हैं। तो इसका सही विकल्प क्या होगा? तो इसका सही विकल्प है डी, पहले का पी, दूसरे का आर और तीसरे का क्यू। नेक्स्ट क्वेश्चन, डॉट्स प्रति इंच डीपीआई क्या मापता है? तो ये कंप्यूटर स्क्रीन पर पिक्सल का घनत्व नापता है। बी विकल्प इसका सही होगा। एम एस एक्सेल 2010 में यदि आप किसी विशेष सेल में कोई फॉर्मूला लागू करते हैं और परिणाम प्रदर्शित नहीं होते हैं या हैश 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 अगर आपको दिखाई देता है तो इसका मतलब है कि सूत्र का परिणाम सेल में प्रदर्शित करने के लिए बहुत बड़ा है। इट मीन्स सेल की साइज छोटी है, इस वजह से हमें हैश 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 दिखाई देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि एम एस एक्सेल में तुलना ऑपरेटरों के सही उदाहरण क्या हैं? तुलना ऑपरेटर मतलब कंपैरिजन ऑपरेटर्स कौन कौन से होते हैं? तो इसका डी विकल्प सही होगा, greater than, less than, not equal to, greater than equal to, ये डी विकल्प इसका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनबॉक्स से हटाए गए मेल डैश में पाए जा सकते हैं। तो जब भी हम कोई मेल डिलीट करते हैं तो वो हमें ट्रेश में उपलब्ध होते हैं, तो इसका ए विकल्प सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित भंडारण रैंक को सबसे बड़ी से सबसे छोटी क्षमता तक का सही क्रम पहचानिए। यानी सबसे पहले कौन सा स्टोरेज आएगा, उसके बाद कौन सा आएगा। तो सबसे बड़ा होता है चौथा विकल्प टू टी बी, उसके बाद पंद्रह सौ एम बी, इट मीन्स डेढ़ जी बी। तो सेकंड ये होगा, थर्ड होगा वन जी बी और फोर्थ होगा फाइव के बी। तो यहाँ पर जो सही विकल्प है वो आप देखिएगा ए विकल्प इसका सही है, ये क्रम इसका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, डैश और डैश माउस को घुमाते समय बटन को क्लिक करने और दबाकर रखने और उसे पुनः संरेखित करने की प्रक्रिया को संदर्भित करता है। तो माउस का बटन प्रेस करते हुए यदि आप उसे खींचकर किसी और जगह पर ले जाते हैं तो इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? ड्रैग एंड ड्रॉप। सी विकल्प इसका सही होगा।
फोटोसेंसिटिव ड्रम की सतह पर लेजर बीम को विक्षेपित करके किस प्रिंटर में मुद्रण किया जाता है? तो लेजर प्रिंटर इसका सही विकल्प होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नियमों का एक समूह है जो डेटा संचार को नियंत्रित करता है, यानी नेटवर्क में जो कम्युनिकेशन के रूल्स होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? तो इसे सी इसका सही विकल्प है, प्रोटोकॉल कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उच्च रिजोल्यूशन वाले कंप्यूटर मॉनिटर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उच्च रिजोल्यूशन वाले कंप्यूटर मॉनिटर में क्या होगा? Means high resolution computer monitor will be have, तो इसका डी विकल्प सही होगा। रिजोल्यूशन को डीपीआई में नहीं मापा जाता है। रिजोल्यूशन कंप्यूटर मॉनिटर के रिजोल्यूशन को पीपीआई पिक्सल पर इंच यूनिट का प्रयोग करते हुए रिजोल्यूशन को मेजर किया जाता है, इसलिए इसका डी विकल्प सही होगा। रिजोल्यूशन को डीपीआई में नहीं नापा जाता है। इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है कि स्प्रेडशीट में पंक्ति और स्तंभ का प्रतिच्छेदन क्या कहलाता है? यानी स्प्रेडशीट के अंदर रो और कॉलम आपस में जब एक दूसरे को काटते हैं तो वो जो आकृति बनती है उसे क्या कहा जाता है? सेल कहा जाता है। बी विकल्प इसका सही होगा। एक उपकरण जो न केवल सर्ज सुरक्षा प्रदान करता है बल्कि पावर आउटेज के दौरान कंप्यूटर को बैटरी बैकअप या पावर की सुविधा भी प्रदान करता है, उस उपकरण को क्या कहा जाता है? तो इसका सी विकल्प सही है, UPS, uninterrupted power supply. Next question, दस्तावेज में पृष्ठ संख्या को किस स्थान पर जोड़ा जा सकता है? यानी वर्ड के अंदर अगर आप कोई डॉक्यूमेंट बना रहे हैं तो पेज नंबर कहाँ इंसर्ट किए जा सकते हैं? तो इसका सी विकल्प सही होगा, शीर्ष लेख और पाद लेख, इट मीन्स हेडर और फुटर दोनों स्थान पर हम पेज नंबर इंसर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस माउस तकनीक का उपयोग किसी वस्तु के प्रॉपर्टीज तक पहुंचने के लिए किया जा सकता है? मीन्स माउस के माध्यम से हम यदि किसी ऑब्जेक्ट पर राइट बटन क्लिक करेंगे तो उसकी प्रॉपर्टीज हमें दिखाई देंगी, तो इसका सी विकल्प सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एमएस एक्सेल 2010 में निम्नलिखित में से कौन आज की तारीख को दिनांक प्रारूप में प्रदान करता है? तो इसका बी विकल्प सही होगा, टुडे। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से सबसे उपयुक्त विकल्प चुनिए, तो इसका ए विकल्प सही है, डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड का उपयोग इलेक्ट्रॉनिक भुगतान प्रणाली में किया जा सकता है। नेक्स्ट है कि आधार कार्ड कितने नंबरों का होता है, यानी आधार कार्ड में कितने अंक होते हैं? तो उसका बी विकल्प सही है, 12 अंक होते हैं। अगला क्वेश्चन आ रहा है कि ब्लूटूथ और वाईफाई दोनों तकनीक वाले स्मार्टफोन के संबंध में नीचे दो कथन दिए गए हैं। पहला कथन है कि ब्लूटूथ की तुलना में वाईफाई की रेंज कम होती है। दूसरा कथन है कि वाईफाई ब्लूटूथ की तुलना में तेज गति से डेटा संचारित करता है, यानी ट्रांसमिट करता है। दूसरा कथन ट्रू है, सही है, लेकिन पहला कथन फॉल्स है।
इट मीन्स इसका जो नीचे विकल्प दिए गए हैं उसमें हमको कथन एक गलत है और कथन दो सही है। डी विकल्प इसका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा रैम के संदर्भ में कथन गलत है? तो यहां पर इसका बी विकल्प सही होगा, रैम कंप्यूटर की सेकेंडरी मेमोरी का हिस्सा है। ऐसा नहीं है, रैम प्राइमरी मेमोरी का हिस्सा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, दुर्भावनापूर्ण सॉफ्टवेयर कोई प्रोग्राम या फाइल है जो कंप्यूटर यूजर के लिए हानिकारक है। तो निम्नलिखित में से कौन सा दुर्भावनापूर्ण सॉफ्टवेयर है? तो यहां पर बी विकल्प सही होगा, मैलवेयर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सॉफ्टवेयर के बारे में कौन सा कथन सही है? तो इसका बी विकल्प सही होगा, इसे छुआ नहीं जा सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है कि आईटीआर भरने के लिए यानी इनकम टैक्स रिटर्न भरने के लिए जिस यूआरएल का पालन करना होगा वो होगा H T T P S colon slash slash income tax India filing dot G O V dot in. पहला विकल्प इसका सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा है, यूट्यूब क्या है? तो ये तो आप सभी का सही हुआ होगा, इसका पहला विकल्प सही है। यह एक वीडियो शेयरिंग और वीडियो सर्च वेबसाइट है जो उपयोगकर्ताओं को वीडियो अपलोड करने, देखने और साझा करने की अनुमति देता है। लास्ट क्वेश्चन है कि एसएसओ का फुल फॉर्म क्या होता है? तो इसका फुल फॉर्म है सिंगल साइन ऑन। इसका बी विकल्प सही होगा। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपका पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा। आप कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपने कितने क्वेश्चन सही अटेम्प्ट किए हैं। तो दोस्तों यदि आज का हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया हो, उपयोगी लगा हो, ज्ञानवर्धक लगा हो, तो आप इसे ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। और हाँ दोस्तों, यदि अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी कर लीजिएगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, सीखते रहिए, सिखाते रहिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।